नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप लोग का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत हैं दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं टाटा एस एच्टी प्लस मीनी ट्रक के बारे में और साथ ही इसका मैं अपडेट भी आप लोग को बता दूंगा कि इसमें क्या क्या अप यह इस तर्क है वो बार है कि इसमें ज्यादा कर दिया गया है इस गुल्ड डिजल और पेटूरल मोडल के मॉकाबले और इसका डाला भी बढ़ा कर दिया अगया है लंबाई और शवडाई इसमें देखने को मिलेगा इसमें आपको 884 cc का dual cylinder engine मिल जाता है डियाई इंजन जो 35 hp का power produce करता है और 85 newton meter max power produce करता है और इसका payload है 900 kg का है passing और इसका जो gbw gross vehicle weight 2000 kg है और डाला का लंबाई 8 foot 2 inch है और 4 foot 9 inch और इसमें आपको interior की हम लोग बात करें तो इसमें manual steering मिल जाता है इसमें कोई और steering नहीं है और fully digital meter console दिया गया है गीर shift advisor के साथ और इसके साथ ही इसमें आपको charging का switch मिल जाता है और जो seat है वो driver और co driver दोनों ही comfortable seat है headrest के साथ और हम लोग पत्ती की बात करें तो आगे में दो पत्ती और पीछे में तीन पत्ती दिया गया है lip सेमी लिप्टिकल लिफ सस्पेंशन और फ्यूल टेंग इसका 30 लीटर है और जो gradability है वो 29 परसेंट gradability है और इसमें आपको जो टॉप स्पीड है वो 60 km per hour कम टॉप स्पीड इसमें लिमिट बादा गया है मतलब कि 60 के आगे ये बाई गारी भाग नहीं सकती है और servicing interval 10,000 km रुपे है या फिर आठ महिना पर है जो पहले आए उससे servicing और clutch जो है इसमें 185 mm def gram clutch इसमें यूज हुआ है और gear 4 forward है और एक reverse पांच gear इसमें दिया गया है और इस गारी की curve weight 610 kg है 610 kg और gross vehicle weight है 1510 kg मतलब गारी का वजन और जो प्रेलोड वो दोनों मिला के 1510 kg है और 2000 kg ये loading ले लेगा आप से 2000 kg तो आज की विडियो में इतने ही दोस्तो थेंग यू यू यह लेगाए पहर पहर है थेंग यू